राधे राधे जबी को आज हम आपके लिए लेकर आएं जबपट बनने वाला मकई का क्रिस्पी चटपटा चिवड़ा मसाले के साथ दिवाली भी आ रहे हैं आप इसे मेहमानों को नाश्टे में भी दे सकते हो आप चाय के साथ कॉफी के साथ ऐसे भी खा सकते हो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत कम समय में बनकर ये तयार हो जाता है आईए चलते आज की रेसिपी की और यहां पर हमने मकई के पोई लिए इसे हमने साफ करकर रख लिया था कड़ाई में आपने तेल गरम करने के लिए रख दिया है एकदम गरम गरम तेल में पोई को डालना है ठंडे में आप बिल्कुल न डाले परना आपका चिवड़ा कड़क कड़क बन जाएगा और ओईल भर जाएगा इसलिए गरम गरम ओईल में आपको डालना है और यह बहुत जल्दी फ्राइब हो जाता है देखो अंदर डाला और तुरंत यह बाहर लेना है इस तरह से बनाये हुआ चिवड़े में ओईल भी बहुत कम रहता है और बहुत जादा क्रिस्पी बनता है यह देखी थोड़ा बहुत ओईल है वह भी इससे वहार आ गया चंदी से देखी कितना क्रिस्पी बन कर यह तयार हुआ है और ओईल भी कितना कम है त्आरा चीवड़ा हमने इसी तरह से फ्राइ करकर ले लिया है इस तरह से फ्यादा कर रख लेंगे यहां पर हमने मुवफली लिये हैं इनहीं भीया näगे लेंगे धीमी आज पर हमें माइसे प्राइ करना है यह देख्यानाइख एक्डव अच्छे से क्रिश्पी हो गयें हाँ है है यहाँ आप प्राइ करकर ले लेंगे तो इसे हमने काजु बदाम लिए हैं इन्हें भी प्राइ करकर ले लेंगे ड्राइफ रूट्स आप अपने पसंद से कोई भी ले सकते हैं अब हम बनाते हैं चीवडे का मसाला यहां पर हमने एक चमस चाट मसाले लिया है एक चमस हम चूर पाउडर लेंगे एक चमस धनिया पाउडर लिया हैं मिर्ची लेंगे हम स्वाद अनुसार नमक लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पसे गरम गरम सब मसाला हम इस पर मोंग फली वगर सब इस में डाल देंगे हलके से गरमason में अब हम इस पर मसाला डालेंगे हलवाई जब चूड़ा बनाते तो बिलकुरि इसी तरस बनाते है अच्छी तरस से सब जगा मसाला हम चूड़क देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोनों हाथ से आप इसी तरह से चिवड़ा बना कर देखिए और मुझे कमेंट्स बताइए आपको मेरी रेसिबी कैसी लगी अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स वीडियो पे हैपी दिवाली रादे रादे थाइम क्यो